हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. दोस्तों, सीटेट के छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस जारी हो गई है जो सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल है। ये संबंधित है सीटेट के उन छात्रों के लिए जिनकी परीक्षा 16 और 17 दिसंबर को थी, एग्जाम नहीं हो पाया था, टेक्निकल समस्या की वजह से परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। तो इनका एग्ज़ाम दोबारा से कब होगा, इस संबंध में ऑफिशियल नोटिस जारी हो गई है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 17 और 21 जनवरी को होगा। वो चीज़ बिल्कुल कंफर्म आज ऑफिशियली कर दी गई है। साथ ही साथ बात करेंगे कि आपकी Answer Key और रिज़ल्ट कब आ रहा है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं नोटिस जो कि जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि 16 दिसंबर के शाम की जो शिफ्ट स्थगित कर दी गई थी वो अब 17 जनवरी को होगा और इस बार ये एग्ज़ाम सुबह वाले शिफ्ट में साढ़े नौ से बारह के बीच में कराया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, 16 दिसंबर शाम वाले शिफ्ट पेपर टू था वो 17 जनवरी को सुबह साढ़े नौ से बारह कराया जाएगा। तो शाम की शिफ्ट शाम को नहीं कराई जाएगी। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा, अपना नया एडमिट कार्ड डाउनलोड करके देख लीजिए एग्ज़ाम की टाइमिंग, डेट और जो भी आपका एग्ज़ाम सेंटर होने वाला है। 16 दिसंबर का सिर्फ शाम वाला शिफ्ट स्थगित हुआ था, लेकिन 17 दिसंबर वाले दोनों परीक्षाएं कैंसिल कर दी गई थी। और 17 दिसंबर की जो दोनों परीक्षाएं स्थगित हुई थी, सुबह और शाम वाली शिफ्ट, वो 21 जनवरी को कराई जाएंगी। 17 दिसंबर सुबह वाले शिफ्ट 21 जनवरी को सुबह में और 17 दिसंबर शाम वाले शिफ्ट 21 जनवरी को शाम वाले शिफ्ट में कराई जाएगी। आपके नए एडमिट कार्ड में ये सारे इन्फॉर्मेशन मेंशन होंगी। ये दोस्तों ऑफिशियली क्लियर कर दिया गया है और जो आपकी रिवाइज्ड Answer Key है वो अब 21 जनवरी के बाद आएगी, क्योंकि अब लास्ट पेपर 21 जनवरी को है, पहले 13 जनवरी को समाप्त होने वाला था। तो जल्दी आपकी Answer Key और रिजल्ट आते हैं, लेकिन 21 जनवरी के बाद ही अब आपकी Answer Key आएगी। तो आप मानकर चलिए कि जनवरी एंड तक आपकी रिवाइज्ड Answer Key और फिर उसके बाद रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। पासिंग नंबर आप सभी को पता ही है दोस्तों, सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को 90 नंबर लाना होगा 150 में, और जो रिजर्व कैंडिडेट हैं ओबीसी एससी एसटी उनको बयासी नंबर लाना होगा। इस बार सीटेट में नॉर्मलाइजेशन भी हो रहा है, तो जो आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर होगा उसी के हिसाब से पासिंग नंबर डिसाइड किया जाएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.